हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Ishan, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम एक कंप्लीट वेबसाइट कैसे बनाएंगे सिंपल सिक्स Steps में। So guys let's get started. तो सबसे पहला स्टेप है हमारा डोमेन को बाय करना। उसके लिए हम GoDaddy.com पे जाएंगे। यहाँ पे हम टाइप करेंगे अपना डोमेन नेम, जैसे मैं करता हूँ Ishan Designs dot com, और इसको सर्च कर लेंगे। यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू टू कार्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे नो thanks select करेंगे। इसके बाद यहाँ पे फिर से नो thanks select करेंगे और कंटिन्यू टू कार्ट चले जाएंगे। इसके बाद में हमें यहाँ पे ड्यूरेशन चुनना है वन ईयर। वन ईयर करते ही हमारा प्राइस कम हो गया ये। इसके बाद मैं आपको ये कूपन कोड दूंगा, ये डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा। आपको यहाँ पे coupon code have a promo code पे क्लिक करके अप्लाई कर दोगे, इससे आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये देखो गाइस, हमारा प्राइस चेंज हो गया। अब हम यहाँ पे एक अकाउंट क्रिएट करेंगे, तो उसके लिए ईमेल आईडी ज़रूरी है। यहाँ पे हम अपनी ईमेल आईडी डाल देंगे, जैसे मैं डाल देता हूँ Ishan designs at Gmail dot com. इसके बाद हम अपना यूज़र नेम चूज़ करेंगे। इसके बाद हम गोडैडी पे लॉगिन करने के लिए अपना पासवर्ड चूज़ करेंगे, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हमें इन्फॉर्मेशन अपनी डालनी होगी, जैसे first name, last name, address, GST को छोड़ देंगे हम और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद पेमेंट का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, credit card, net banking, debit card, wallet, UPI payment. तो आप किसी से भी अपनी पेमेंट कर सकते हैं। अभी के लिए मैं अपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अपनी कार्ड की इंफॉर्मेशन डाल के हम सेव पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम अनचेक कर देंगे ऑटो रिन्यूअल को और कंप्लीट परचेज पे क्लिक करेंगे। ये हमें रीडायरेक्ट कर देगा पेमेंट गेटवे के पेज में, जो कि हमारा सीसी वेन्यू। यहाँ पे हम अपना ओटीपी डालेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। रिफ्रेश हो रहा है इस टाइम, इसको कभी भी क्लोज नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी पेमेंट फेल हो जाएगी। तो गाइज ये देखो हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हो गई। राइट साइड पे आपको दिख रहा है thank you for your order. अगर हम अपनी मेल भी चेक करेंगे, यहाँ पे हमें गोडैडी का एक मेल आ गया है। अगर मैं मैनेज योर डोमेन्स पे क्लिक करूँगा, ये मेरे को रीडायरेक्ट कर देगा गोडैडी पे, और ये रही मेरी डोमेन जो हमने खरीदी। अब बारी है हमारे दूसरे स्टेप की। तो दूसरा स्टेप है हमारा Hosting को बाय करना। तो Hosting को बाय करने के लिए हम जाएंगे HostGator.in पे।
अब यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन है शेयर्ड Hosting का, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे डिफरेंट प्लान्स हैं, हम बेसिक प्लान लेंगे सिंगल डोमेन का। स्टार्टर प्लान पे बाय नाउ पे क्लिक करेंगे। Do you have a domain आ रहा है यहाँ पे, इस पे येस करेंगे। अभी हमने खरीदी थी वो यहाँ पे टाइप कर देंगे W W W dot Ishan designs dot com, और ये जितने भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं इनको अनचेक कर देंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पे ड्यूरेशन चूज़ करेंगे, वन मंथ भी कर सकते हो, थ्री मंथ भी कर सकते हो, सिक्स मंथ्स भी कर सकते हो, वन ईयर भी कर सकते हो। तो अभी के लिए हम वन ईयर करके देखते हैं।
तो वन ईयर जैसे मैंने कर दिया, यहाँ पे आप देख रहे हो प्राइस चेंज हो गया 2254 और यहाँ पे एक कूपन कोड लगा है SUNSHINE करके। अगर मैं वन मंथ के लिए देखता हूँ तो ये हंड्रेड टू हंड्रेड थर्टी फाइव, तो आप कोई भी ले सकते हैं बिगनिंग में, चाहे आप वन मंथ के लिए ले लीजिए, लेकिन मैं अभी वन ईयर के लिए सिलेक्ट करूँगा और कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा।
इसके बाद में आपको क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना होगा। क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डालनी होगी, जैसे कि नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, जीएसटी डालने की ज़रूरत नहीं है।
और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा, net banking, credit card, Paytm, आप किसी से भी कर सकते हो। तो मैं अभी के लिए सिलेक्ट करता हूँ क्रेडिट कार्ड और पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे हम अपनी कार्ड डिटेल्स डालेंगे। आपकी पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद में आपको एक मेल आ जाएगा, जैसे कि मेरे को ये मेल दिख रहा है। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले तो नेम सर्वर्स, ये नेम सर्वर वन और टू दिख रहा है और दूसरा है कंट्रोल पैनल का यूज़र नेम और पासवर्ड। ये दो चीज़ें हमें चाहिए होंगी डोमेन और होस्टिंग को लिंक करने के लिए। तो इसी के साथ हमारा सेकंड स्टेप भी खत्म हो गया। अब हमारा है थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप है लिंक करना हमें डोमेन और होस्टिंग को। तो डोमेन और होस्टिंग को लिंक करने के लिए हम GoDaddy.com पे जाएंगे और लॉगिन करेंगे अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से, और वहाँ पे माय प्रोडक्ट्स पे क्लिक करेंगे राइट साइड में, और यहाँ पे देखो मेरा प्रोडक्ट दिख रहा है। यहाँ पे डीएनएस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आ रहा है नेम सर्वर्स, और नेम सर्वर हम चेंज कर देंगे। जब हमने होस्टिंग खरीदी थी हमें एक मेल आया था, उसमें हमारे दो नेम सर्वर्स थे, नेम सर्वर वन और नेम सर्वर टू। हम यहाँ पे नेम सर्वर वन और नेम सर्वर टू डाल के इसको सेव कर देंगे। तो ये हमारा थर्ड स्टेप हो गया, हमने लिंक कर दिया डोमेन और होस्टिंग को। अब है हमारा फोर्थ स्टेप, इसमें हम करेंगे इंस्टॉल वर्डप्रेस। तो वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए हम जाएंगे कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में कैसे जाते हैं, अपनी डोमेन का नाम लिखेंगे W W W dot Ishan designs dot com forward slash C panel, और यहाँ पे डालेंगे हम यूज़र नेम और पासवर्ड जो कि हमें मेल में आया था।
सी पैनल पे लॉगिन करने के बाद
यहाँ पे हम सर्च करेंगे इंस्टॉलर, तो यहाँ पे लिखा है सॉफ्टाकुलस ऐप्स इंस्टॉलर, इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहला ऑप्शन हमें दिख रहा है वर्डप्रेस, वर्डप्रेस पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे एच टी टी पी एस और अपनी डोमेन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम साइट का नाम दे देंगे, जैसे मैं दे देता हूँ Ishan Designs, और साइट का डिस्क्रिप्शन दे देंगे, जैसे मैं दे देता हूँ let's create a beautiful website. इसके बाद हमें वर्डप्रेस का यूज़र नेम और पासवर्ड सेट करना है। तो यूज़र नेम मैं यही रहने दूंगा, पासवर्ड मैं चेंज कर देता हूँ। तो गाइस ये पासवर्ड आप कुछ स्ट्रॉन्ग रखें। और इसके बाद मेरे को अपनी ईमेल आईडी देनी है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ info at Ishan designs dot com. और इसके बाद में लिमिट लॉगिन अटैम्प्ट्स पे क्लिक करना है। इसके बाद में आपको कोई थीम सेलेक्ट नहीं करना, आपको सीधे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। तो इसी के साथ हमारा वर्डप्रेस भी इंस्टॉल हो गया। अब हम बढ़ते हैं अपने फिफ्थ स्टेप की तरफ। अब हम वर्डप्रेस की बेसिक सेटिंग्स करेंगे। तो बेसिक सेटिंग्स करने के लिए अब हम वर्डप्रेस को एक्सेस कैसे करते हैं, अपनी डोमेन नेम लिखेंगे W W W dot Ishan designs dot com forward slash W P hyphen admin. यहाँ पे हम यूज़र नेम पासवर्ड डालेंगे जो कि हमने अभी चूज़ किया था।
तो ये रहा हमारा वर्डप्रेस। अगर हमने अपनी website wordpress के अंदर से एक्सेस करनी है तो लेफ्ट टॉप कॉर्नर पे जाके हवर करेंगे Ishan Designs के ऊपर और यहाँ पे आ रहा है विजिट website. इस पर राइट क्लिक करके ओपन इन न्यू टैब पे हम अपनी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। इसके बाद हम बेसिक सेटिंग्स करेंगे वर्डप्रेस पे। उसके लिए हम राइट टॉप कॉर्नर पे एडिट माय प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम अपना बेसिक लेआउट वर्डप्रेस का चेंज करेंगे। जैसे मैं कलर चेंज करने जा रहा हूँ, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम दे दूंगा ईशान और लास्ट नेम दे दूंगा शर्मा और निक नेम भी दे दूंगा ईशान और डिस्प्ले नेम हम दे देंगे ईशान या एडमिन भी दे सकते हो आप, और इसको हम अपडेट प्रोफाइल कर देंगे। तो अगर मैं रिफ्रेश करूंगा, यहाँ पे पहले आ रहा था माई एडमिन, लेकिन अब आ रहा है बाय ईशान, क्योंकि मैंने ईशान सेलेक्ट किया था। अब दूसरी सेटिंग जो हम करेंगे वो रीडिंग में जाएंगे सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे कर देंगे discourage search engines. Discourage search engine से क्या होगा, हमारी वेबसाइट जो कि अभी बनी नहीं है वो सर्च इंजन में नहीं जाएगी।
तो इसी के साथ हमारी वर्डप्रेस की सेटिंग्स हो गई। अब लास्ट स्टेप यानी कि स्टेप नंबर सिक्स है हमारा पूरी वेबसाइट को इंपोर्ट करना। इसके अंदर हमारे चार स्टेप्स आएंगे, वो हम देखेंगे। तो हम अपने वर्डप्रेस की तरफ बढ़ते हैं। हम सबसे पहले थीम इंस्टॉल करेंगे। थीम इंस्टॉल करने के लिए हमें लेफ्ट साइड में अपीयरेंस के अंदर थीम्स पे क्लिक करना है
और यहाँ पे क्लिक करेंगे WordPress dot O R G themes और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे एक थीम को जिसका नाम है एस्ट्रा। तो एस्ट्रा थीम पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे। एक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद में थीम इंस्टॉल हो गया। जैसे कि मैं ये पेज को रिफ्रेश करता हूँ अपने, तो ये देखो थीम हमारा चेंज हो गया।
इसके बाद में हम प्लगइन ऐड करेंगे। प्लगइन का नाम है एलिमेंटर। एलिमेंटर एक पेज बिल्डर प्लगइन है। पेज बिल्डर मतलब इससे हम पेज को डिज़ाइन करते हैं। तो प्लगइन डालने के लिए हम वर्डप्रेस के लेफ्ट पैनल में प्लगइन पे जाने के बाद में ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे।
तो हम यहाँ पे यहाँ सर्च कर लेंगे एलिमेंटर। अब यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आ गया एलिमेंटर। अब यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे इंस्टॉल नाउ पे। जो भी चीज़ हम वर्डप्रेस में इंस्टॉल करते हैं उसको एक्टिवेट भी करना होता है, तो हम इसे एक्टिवेट भी करेंगे। तो हमारा एलिमेंटर भी इंस्टॉल हो गया।
अब इसके बाद में हम एक और प्लगइन ऐड करेंगे जो है एस्ट्रा स्टार्टर साइट्स। तो जैसे हमने एलिमेंटर प्लगइन इंस्टॉल किया था वैसे ही हम ये वाला प्लगइन भी इंस्टॉल करेंगे। ये प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए हम लेफ्ट पैनल में प्लगइन पे ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे एस्ट्रा स्टार्टर साइट्स
और यहाँ पे हम इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद में एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे तो ये प्लगइन भी हमारा एक्टिवेट हो गया।
अब अगला स्टेप होगा टेम्पलेट को इंपोर्ट करना। तो ये करने के लिए हम लेफ्ट साइड में अपीयरेंस के नीचे स्टार्टर साइट्स पे क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे एलिमेंटर, क्योंकि हम एलिमेंटर प्लगइन से अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन करेंगे। एलिमेंटर चुनने के बाद में यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टेम्पलेट्स आ जाएंगे। डिपेंड करता है आपका बिजनेस क्या है, आप यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टेम्पलेट को देख सकते हो और आप नहीं तो फिल्टर भी लगा सकते हो ऊपर से। यहाँ ऊपर ऑल पे क्लिक करेंगे और यहाँ बिजनेस भी सिलेक्ट कर सकते हो। ये फिल्टर हो गया आ जाएगा।
आप फ्री टेम्पलेट्स में भी सर्च कर सकते हो। जिन टेम्पलेट्स के ऊपर लिखा था एजेंसी वो सारे हैं पेड, और बिना एजेंसी वाले वो सारे हैं फ्री में। डिपेंड करता है आपका बिजनेस क्या है। आपको यहाँ से टेम्पलेट पे क्लिक करना है। जैसे मैं ये कर लेता हूँ अपनी डिजिटल एजेंसी पे। अब इसको प्रीव्यू करने के लिए यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे और ये देखो पूरी की पूरी कंप्लीट वेबसाइट हमें बनी बनाई मिल रही है। इसके डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं, जैसे अबाउट का पेज देख लेते हैं तो ये बना बनाया पेज है यहाँ पे। तो ये पूरी की पूरी वेबसाइट कंप्लीट है जो बनी हुई है ऑलरेडी, बस हमें इसमें डेटा चेंज करना है। अब इंपोर्ट करने से पहले हमें यहाँ पे एक ऑप्शन चुनना है जो कि है डिलीट प्रीवियसली इंस्टॉल्ड फाइल्स, और इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ सेकंड्स में पूरी की पूरी वेबसाइट इंपोर्ट हो जाएगी आपकी डोमेन के ऊपर। तो जैसा कि ये हो रही है। अब विजिट साइट पे क्लिक करेंगे तो गाइस ये देखो आपकी website Ishan designs dot com पूरी की पूरी बन चुकी।
अब हम सीखेंगे पूरी वेबसाइट पे कंटेंट कैसे चेंज करेंगे एलिमेंटर पेज बिल्डर प्लगइन से जो हमने इंस्टॉल किया था। तो जैसे हमारा ये होम पेज खुला हुआ है, हम ऊपर क्लिक करेंगे एडिट विद एलिमेंटर पे और ये हमारा एलिमेंटर पेज बिल्डर खुल जाएगा।
अब मेरे को कंटेंट चेंज करना है अपनी वेबसाइट का, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा और लेफ़्ट साइड में ये कंटेंट लिखा आ रहा है और मैं इसको चेंज कर दूँगा। तो ऐसे करके आप पूरा कंटेंट अपनी वेबसाइट का चेंज कर सकते हो। आपको क्या करना होगा, आपको अपनी वेबसाइट में वो पेज खोलना होगा जिसमें आपको चेंजेस करनी है। जैसे मैं अबाउट पे क्लिक करूँगा तो ये अबाउट का पेज खुल जाएगा। अब इसमें कुछ चेंजेस करनी है तो मेरे को क्लिक करना है एडिट विद एलिमेंटर पे। अब हम इस पेज को एलिमेंटर से डिज़ाइन कर सकते हैं। एलिमेंटर का पैनल है हमारा लेफ़्ट साइड में, यहाँ से हम कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं जो कि आने वाले वीडियोस में हम डिटेल में देखेंगे। लेकिन अभी के लिए कंटेंट कैसे चेंज करेंगे, सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम कंटेंट चेंज कर लेंगे। और ये सब चेंजेस करने के बाद में हम अपडेट पे क्लिक करेंगे, जितने भी हमने चेंजेस किए वो सारे सेव हो जाएंगे। अब हम अपनी वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं हमने जो चेंजेस किए थे वो हुए कि नहीं। तो अबाउट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो नो अबाउट अस। ऐसे आप पूरा कंटेंट चेंज कर सकते हो अपनी वेबसाइट का। आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर सेक्शन में जाना है, क्लिक करना है और डेटा चेंज करना है आपके लेफ्ट पैनल में। तो ऐसे आप मल्टीपल पेजेस में अपने जाके एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करके सेक्शंस को सिलेक्ट करके लेफ्ट साइड से कंटेंट चेंज कर सकते हो। और उसको अपडेट करने के बाद में अगर आप अपना वेब पेज चेक करेंगे तो पूरे चेंजेस लाइव हो चुके होंगे। अब एक बहुत ज़रूरी बात बताना चाहूँगा मैं आपको, जब आपकी वेबसाइट पूरी की पूरी तैयार हो जाए उसके बाद में आप सेटिंग्स में आके रीडिंग में जाएंगे और यहाँ पे हमने डिस्करेज किया था सर्च इंजन्स को कि हमारी साइट इंडेक्स ना हो, हम इसको अनचेक करके सेव कर देंगे।
तो गाइस हमने इस वीडियो में देखा कि एक कंप्लीट वेबसाइट कैसे बनाएंगे सिंपल सिक्स Steps में। सबसे पहला स्टेप होगा हमारा बाय करना डोमेन, दूसरा होगा होस्टिंग को बाय करना, फिर डोमेन और होस्टिंग को लिंक करना, उसके बाद वर्डप्रेस इंस्टॉल करना, वर्डप्रेस की बेसिक सेटिंग्स करना और उसके बाद में पूरे के पूरे थीम को इंपोर्ट कैसे करना। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। धन्यवाद।